Google Sheets text function series में रिप्लेस फंक्शन के कॉन्सेप्ट को समझ लेने के बाद उससे भी बेहतर सब्स्टिट्यूट का आगाज करते हैं और Substitute Function का कॉन्सेप्ट उसका एग्जांपल के साथ इंप्लीमेंटेशन रखता हूं आप लोगों के बेहतर कल के लिए। इनिशिएटिव लिया है, क्या हुआ? ब्रह्मांड। <laughs> और अब टेक्स्ट फंक्शन सीरीज में रिप्लेस के बाद बात होगी Substitute Function की। बहुत ज्यादा यूजफुल फंक्शन में से एक सब्स्टिट्यूट। यहां पे मेरे पास पार्ट आईडी है और इस पार्ट आईडी में से सब्स्टिट्यूट का पहले यूज समझिए। अगर मैं फंक्शन पास करता हूं सब्स्टिट्यूट, ये भी रिप्लेस का काम ही करेगा जैसे रिप्लेस फंक्शन ने किया है, but it replaces existing text with new text in text string. किसी टेक्स्ट स्ट्रिंग में एग्जिस्टिंग टेक्स्ट को बदल के न्यू कर देगा, ये काम होगा सब्स्टिट्यूट का, पुराने के जगह पे नया, बस। ठीक है, यहां पे रिप्लेस वाली कहानी नहीं है, वो कुछ हिस्से को बदलता था और ये पुराने को, चाहे पुराना कोई भी हो, उसको बदल के नया कर देगा। तो यहां पे मैं पास करना चाहता हूं सब्स्टिट्यूट। सबसे पहले टेक्स्ट टू सर्च, जिसमें से करना है search, A four comma search for क्या करना है, हाइफन। मैं चाहता हूं इसमें जहां जहां हाइफन है उसको बदल के मैं कुछ और कर दूं, कॉमा रिप्लेस विद, बदल के क्या करना है, तो रिप्लेस विद में मैंने पास कर दिया स्पेस, जहां जहां हाइफन लगा हुआ है उसको स्पेस में कन्वर्ट कर दो। और कॉमा एक चीज और मांग रहा है, अकरेंस नंबर, मुझे अब इसकी जरूरत नहीं है, वो वैसे भी ऑप्शनल है तो इसको मैं छोड़ सकता हूं। क्या करेगा देखिए आपके सामने, ये रहा आपके सामने सॉल्यूशन। जहां जहां हाइफन था एग्जिस्टिंग उसको बदल के नया कर दिया स्पेस। ये काम होता है सब्स्टिट्यूट का, पुराने को बदल के नया। जैसे कि ये रहा आपके सामने, मैं पास कर दूं equal to substitute text to search, किसमें से, कॉमा सर्च फॉर, मैं रीजन को बदलना चाहता हूं, यहां से रीजन को ले लूंगा, कॉमा रिप्लेस विद, मान के चलते हैं एरिया करना चाहता हूं उसको, और अकरेंस नंबर मुझे पास करने की जरूरत नहीं है। ब्रैकेट बंद करके मैं एंटर प्रेस करने जा रहा हूं, बट करूंगा नहीं, क्योंकि अगर मैंने एंटर प्रेस किया ये एरर है। आप बोलेंगे एरर किस बात का, ये तो रहा रीजन और उसको रिप्लेस करके आपने एरिया कर दिया। साहब ध्यान से देखिए, रीजन जो है वो स्मॉल लेटर में लिखा हुआ है। और आपको बता देना चाहता हूं जानकारी के लिए, Substitute Function case sensitive function होता है, यहां पे ये काम नहीं कर रहा होगा। देखिए जरा, अगर आप देखें तो ये काम नहीं कर रहा है, अभी भी रीजन ही है। तो याद रखिएगा ये केस सेंसिटिव फंक्शन है, कैपिटल लेटर में ही पास करना होगा, जिस तरीके से यहां पे पास होगा वैसे ही पास करना होगा अब आपको। ये रहा आपके सामने ईस्टर्न, अब रीजन को कन्वर्ट करके उसने कर दिया एरिया।
कर लेंगे यूज। तो इस तरीके से आप इस फंक्शन को यूज कर सकते हैं। रिप्लेस से बेहतर अप्रोच है Substitute Function का। साथ ही सब्स्टिट्यूट का मैं अगर और एक एग्जांपल कराना चाहूँ आपको, तो आपके सामने मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे छोटा सा एग्जांपल बना दे रहा हूँ। मैं चाहता हूँ यहाँ पे इस तरीके से कुछ लिखा हुआ है, देखिए इस तरीके से कुछ भी लिखा हुआ है डेटा, और यहाँ पे वैल्यू है इस तरीके से। और अब अगर मैं इसमें से काउंट करना चाहूं बिना काउंटिव फंक्शन को भरे हुए, वो बाद में बात करेंगे कि इसमें कितने स्पेस हैं। ऐसे सिचुएशन में अगर आप मैनुअली पास करो तो कैसे आप पास करोगे वो देखिए। अगर मुझे स्पेस काउंट करना है इसमें, तो पहले मैं काम करता हूं, फंक्शन पास कर देता हूं लेंथ, ये रहा मेरा लेंथ, ठीक है, 20 इक्वल टू, और अब पास कर देता हूं सब्स्टिट्यूट, ये रहा कॉमा, सर्च फॉर में क्या पास कर देता हूं, स्पेस को बदल के क्या कर देता हूं, नल। तो क्या करेगा, जहां जहां स्पेस है उसको हटा देगा ना। और अब मैं इक्वल टू लेंथ निकाल देता हूं किसका, इसका कितना हो गया 16, और अब इक्वल टू इस 20 में से माइनस कर दूं 16 को, तो आउटपुट क्या आया 4। दैट मींस इसमें 4 स्पेस है। बट जिस तरीके से आपने निकाला ये अप्रोच बढ़िया लगा आपको? नहीं, ये तो मैनुअल अप्रोच हो गया। मैं इसी मैनुअल अप्रोच को अब फंक्शन में इंप्लीमेंट करके दिखाने की कोशिश करूंगा। देखिए यहां पे सबसे पहले मैं पास कर दूंगा फंक्शन लेंथ। आपने टोटल लेंथ निकाल दिया और उसमें से मैं माइनस करने जा रहा हूं लेंथ ऑफ सब्स्टिट्यूट। वो जो सब्स्टिट्यूट आपने पास किया था, ये सब्स्टिट्यूट, ये रहा टेक्स्ट, ओल्ड टेक्स्ट में स्पेस को बदल के नल कर दोगे, पैरेंथेसिस स्टार्ट, पैरेंथेसिस यहां पे जाके बंद, तो ये लेंथ जो होगा ये इसमें से 4 कैरेक्टर कम करके लेंथ गिनेगा ना, और उसको टोटल लेंथ में से आप माइनस कर दो तो आउटपुट क्या है 4। ये आपका बेहतर और कॉन्सेप्चुअल तरीका हो गया इस लेंथ फंक्शन को अप्लाई करने का। देख लीजिए आपके सामने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है, ठीक है, मेरे हिसाब से समझ आ गया होगा। टोटल लेंथ निकालिए और उसमें से माइनस कर दीजिए, सब्स्टिट्यूट कर देने के बाद, मतलब उसमें से स्पेस को हटा के नल कर देने के बाद उसका लेंथ निकाल लेंगे और टोटल लेंथ में से उसे माइनस कर दिया जाएगा। कर पाएंगे यूज। तो ये आपने देखा Substitute Function का यूज। साथ ही मैं आपके सामने एक और फंक्शन रखूं, यहाँ पे एक फंक्शन होता है रिपीट, REPT। जो भी टेक्स्ट स्ट्रिंग आप पास करोगे, जितने नंबर ऑफ टाइम पास करोगे उतने नंबर ऑफ टाइम्स उसको रिपीट कर देगा। जैसे स्टार को आप 10 बार रिपीट कराना चाहते हैं, कर दिया आपके लिए, ये रहा आपके सामने, कंट्रोल प्लस एंटर और आउटपुट ये रहा। स्टार को कर दिया, हैश को कर दिया, एट द रेट को कर दिया, उतने नंबर ऑफ टाइम्स जितने नंबर ऑफ टाइम्स आप उसे रिपीट कराना चाहते हैं। आ रही बात समझ में? उसी तरीके से मैं आपके पास ये ओरिजिनल टेक्स्ट रख रहा हूं और इसमें से अगर हम लोगों को एक्सट्रैक्ट करना हो सिर्फ इधर वाला हिस्सा, ये टेक्स्ट, तो अभी जो मैं आपको ऑप्शंस बताने की कोशिश करूंगा वो अधूरा बताऊंगा, क्योंकि अभी जो मैं मेथड अप्लाई कर रहा हूं उससे वो पॉसिबल नहीं है। एक दो फंक्शन उसके लिए मुझे और सिखाना होगा। यहां पे अभी तत्काल के लिए अगर मैं यहां पे पास करना चाहूं लेफ्ट, लेफ्ट से ही तो निकालना है, स्ट्रिंग पास कर दिया, कॉमा नंबर ऑफ कैरेक्टर मांग रहा है, तो मैंने पास कर दिया लेंथ और टोटल लेंथ निकाल लिया आपने और इस टोटल लेंथ में से मैं मान के चलता हूं माइनस कर देता हूं नाइन कैरेक्टर। कितना है ये? तीन तीन छह एक सात एक आठ, स्पेस भी काउंट कर लेगा। चल लीजिए नाइन कैरेक्टर अगर मैं कर दूं और एंटर प्रेस कर दूं तो आपके सामने जो आउटपुट आएगा ये आ तो गया, लेकिन ये सबके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। देखिए मनमोहन, वो उसके आगे नाइन भी उठा लिया क्योंकि आपने total number of character nine pass किया था, जबकि उसमें इससे उतना नहीं होगा। तो ये अभी जो सॉल्यूशन है ये अधूरा सॉल्यूशन है, एक तरीके से देखा जाए अधूरा सॉल्यूशन है, ये परफेक्ट कॉन्सेप्चुअल सॉल्यूशन नहीं है। लेकिन ये जानबूझ के आपके सामने इस टाइप का क्वेश्चन रखा गया है कि आगे आने वाले सीरीज में इसी टाइप के प्रॉब्लम आपके सामने फिर रखे जाएंगे, जिसका सॉल्यूशन इससे बेहतर तरीके से कुछ और फंक्शन सिखा देने के बाद तब अप्लाई किए जाएंगे। आ रही बात समझ में? तो ये मैंने आप लोगों के सामने टेक्स्ट फंक्शन के कुछ और फंक्शंस रखे जिसमें हमने सब्स्टिट्यूट की बात की, रिपीट फंक्शन की बात की, सब्स्टिट्यूट के कुछ अदर अप्रोच भी आपके सामने रखे। तो उम्मीद करता हूं ये Substitute Function का कॉन्सेप्ट जो है वो आपको समझ आया होगा। अभी मैं सिर्फ कॉन्सेप्चुअल हिस्सा कवर कर रहा हूं और आप इसको यूज भी करेंगे।